हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? सो, आज 17 अक्टूबर हो चुका है। इसके बाद आपके पास बहुत कम टाइम बचता है आपके एग्ज़ाम के लिए। चलिए फटाफट से देखते हैं कि हमारे एग्ज़ाम के लिए कितना टाइम है और किस तरीके से हम financial management को प्रिपेयर करें सो that हमारा इजीली बहुत अच्छे से हो जाए। अब सर हम bcom की बात कर रहे हैं, दैट इज bcom के अंदर अगर देखा जाए, bcom के अंदर अगर देखा जाए तो हमारे पास अक्टूबर में हमारे पास 10 दिन मान लेते हैं। सर 10 दिन क्यों? 17, 18, 19, 20, 3 दिन छोड़ देते हैं। नवंबर में हम 30 दिन और दिसंबर में हम 15 दिन, तो टोटल हमारे पास बच गए 40 और 15, 55 डेज। टोटल जो हमारे पास बचे हैं 55 डेज बच गए, ठीक है। इसको ध्यान में रखते हुए देखिए 55 दिन हैं और सर सेमेस्टर 5 के पास 4 सब्जेक्ट है टोटल, और सेमेस्टर जो 3 के बच्चे हैं उनके पास 7 सब्जेक्ट हैं, 7 सब्जेक्ट, जो एक बहुत ही एक टेंशन वाली बात कह सकते हो है। सर 55 दिन, मैं हर एक चैप्टर के लिए आपके लिए एक इस तरीके से फॉर्मेट लेके आना चाहता हूं कि आपको थोड़ा इजी हो जाए बस पढ़ने में, ठीक है। तो सर 55 दिन यानी 55 दिन का एक हम अपने आप से एक चैलेंज लेंगे, एक प्लेज लेंगे कि किस तरीके से काम करना है। और प्लीज आप रेगुलर बेसिस पे क्लासेस देखें। ऑनलाइन में अच्छाई है तो बुराई भी है। आप, मैं हर बच्चों को बोलता हूं कि यूट्यूब हो चाहे इंस्टा, यूट्यूब के अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम, सबसे बड़ी प्रॉब्लम, हाँ, पॉइंट ऑफ गूगल के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो उनके लिए शॉर्ट्स बहुत अच्छी चीज है, क्योंकि क-, आ, जो ऑडियंस एंगेजमेंट की चीज है। लेकिन एज अ स्टूडेंट देखें, as a exam point of view से तो बहुत बुरी चीज है शॉर्ट्स। सर शॉर्ट्स इतनी बुरी चीज क्यों है? बिकॉज ऑफ रीजन ये है, आपका टाइम खत्म कर लेता है। जब हम शॉर्ट्स को देखते रहते हैं, देखते रहते हैं, देखते रहते हैं, अगर तो आपको पता नहीं चलता कि एक एक मिनट की वीडियो कब 1 घंटे 60 शॉर्ट देख लिए, 90 देख लिए। तो जब देखोगे ना तो उसके बाद आपकी काम करने की या पढ़ने की जो आपकी कैपेसिटी है वो रिड्यूस हो जाएगी, ये समझ लेना, नेचुरल है ये। जब आप इंस्टाग्राम या इस पे या फिर WhatsApp पे काफी देर तक चैटिंग कर रहे हो, बात कर रहे हो या किसी ग्रुप के अंदर एंगेज हो, तो उसके बाद जब आप पढ़ने बैठोगे तो आपका दिमाग तो 2 घंटे वैसे काम नहीं करेगा।
आप आजमा के देख लेना, पता ही नहीं चलेगा, आपके दिमाग में वही ख्याल आता रहेगा। तो इसलिए मैं थोड़ा सा बच्चों को बोलता हूं कि इन चीजों से बचो। 55 दिन एग्जाम में बचे हैं, एग्जाम के बाद आप 15 दिन रखना ना, 24 घंटे इन सभी कामों के लिए, कोई दिक्कत नहीं है। सर इस टाइम पे जो आप परफॉर्मेंस करोगे ये आपके परफॉर्मेंस होगी, किसी और की परफॉर्मेंस नहीं होगी। एग्जाम अच्छे जाएंगे, आपके जाएंगे। और मैनी स्टूडेंट, मैं हर बार मैं ट्वेल्थ भी पढ़ाता हूँ, ट्वेल्थ के बच्चों को बोलता हूँ भाई पढ़ लो कंपनी अकाउंट, शेयर कैपिटल पढ़ लो, ग्रेजुएशन में पछताओगे। और आप जानते हो ट्वेल्थ की कितनी इंपॉर्टेंट आई थी ग्रेजुएशन। सेम ऐसे मैं अब आपसे भी बोल रहा हूं कि ग्रेजुएशन में पढ़ लो, ग्रेजुएशन में पढ़ लो, नहीं तो आगे पछताना पड़ेगा। सर क्यों पछताना पड़ेगा? क्योंकि आगे जितने भी कोर्सेस है वो नहीं कर पाओगे। मेरे पास एज अ वर्किंग जो है काफी सारे स्टूडेंट भी सीएफए कर रहे हैं, वो सीएफए। अब वो छोटी-छोटी चीजें पूछते हैं financial management की, बोलते हैं सर कोविड के ड्यूरेशन में हमने तो बस पेपर दिया था, असाइनमेंट दिया था, पास हो गया, मुझे भी नहीं पता कैसे हुआ, लेकिन अब ये समझ में नहीं आ रहा कि ये, आ, लाइक के हमारा, आ, जो इसके अंदर टर्म्स यूज हो रहे हैं, कैपिटल टेक्निक क्या है, आईआरआर क्या है, यही नहीं पता चल रहा सर हमें। और जहां आप पढ़ने जाओगे ना ग्रेजुएशन के बाद, लिटरली बोल रहा हूं, आप याद रखना, चाहे आज लिख लेना, और जिस दिन आपको मैं, अब ये बात लगे कमेंट जरूर कर देना। वहां पे मैंने देखा कि एक कॉन्सेप्ट कराया जा रहा था सीएफए के अंदर, मैं कभी डिस्कस करूंगा सीएफए के अंदर भी, सीए के अंदर, सीएफए के अंदर कॉन्सेप्ट कराया जा, जा रहा था कि सर आईआरआर क्या है। आईआरआर जो हमारा कैपिटल बजटिंग हमारे एफएम का पार्ट है, बस आईआरआर का फॉर्मूला लिखवाया, बोलता आईआरआर ऐसे निकल गया, दैट्स इट। अब बच्चे को यही नहीं पता चल रहा कि भाई ये है क्या चीज। इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न होता है, इसको ऐसे निकालते हैं, ऐसे निकालते हैं, बात खत्म। एक सिंगल क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए नहीं देंगे वो, बोलेंगे भैया तुमने bcom लेवल पे प्रैक्टिस करा हुआ है, अब इसमें कॉन्सेप्ट समझो और एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन आएंगे आपके। जो उनका बिगनर लेवल है सीएफए के, तीन लेवल होते हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड लेवल। तो बहुत सारे इंस्टीट्यूट है जो कि वो चाहते हैं कि, क्योंकि उनकी भी गलती नहीं है, फीस वहां पे हायर एंड होती है, पचास हजार साठ हजार फीस होती है, दो से तीन महीने में उन्हें फटाफट से कोर्स वाइंड अप करना होता है, और वो सिर्फ और सिर्फ समरी समझाएंगे, डिटेल नहीं पढ़ाएंगे, ओनली समरी, ध्यान रखिए। बोलेंगे बाकी खुद पढ़ लो। सिर्फ इस वजह से बहुत सारे स्टूडेंट हमारे आगे चल के कोर्सेज के अंदर, आगे चल के किसी भी काम के अंदर सक्सेस नहीं हो पाते, क्योंकि उसने बैक में अपने एजुकेशन के साथ थोड़ी सी अब लापरवाही करी है। सीए में प्रॉब्लम, सीएस में प्रॉब्लम, सीएमए में प्रॉब्लम, एमबीए में प्रॉब्लम, एमकॉम में प्रॉब्लम, पीएचडी में प्रॉब्लम। मतलब क्यों ये प्रॉब्लम? प्रॉब्लम इसलिए दैट्स वाई उसने पढ़ा ही नहीं है। तो मैं अभी आपके साथ यही कहना चाहता हूं, यही फोकस करना चाहता हूं कि आप पढ़ के एग्जाम दीजिए। पास तो देखो मैं दस दिन पहले भी हो जाओगे आप, लेकिन उस पास होने का कोई फायदा नहीं। पढ़ के दीजिए, नंबर के लिए मत पढ़िए, सीखने के लिए पढ़िए। नंबर के लिए पढ़ोगे सक्सेस नहीं हो, सीखने के लिए पढ़ोगे तो नंबर आए ना आए आप अपने आप कामयाब हो जाओगे। आपके अंदर इतने क्वालिटी, इतने टैलेंट होगा, जब आप चीजें को सीखोगे आप बोलोगे मुझे जरूरत नहीं है, तुम क्या तुम क्या सिखा रहे हो, मुझे आता है और मुझे पता है कि ये कैसे करना है और नहीं करना और कैसे इस सिचुएशन को हैंडल करना है। I know very well. Marks वार्क्स नहीं देखना, मेरे को चैलेंज दो, मैं भी कंप्लीट प्रूव करके दिखाता हूं, आप कह सकते हो। लेकिन आपके मार्क्स आ गए, पढ़ाई नहीं करे, जब आपको चैलेंज मिलेगा डरोगे यार उस टाइम पे तो ऐसे मार्क्स आ गए थे, अब क्या करें यार। तो बस उसी चीज को लेके तो मैं आप सभी के साथ यही कहना चाहूंगा, बहुत कम दिन, मैं हर बार आपको दिन रिमाइंड करा रहा हूं और ध्यान रखिए, जिन बच्चों ने पढ़ना चालू कर दिया है यूट्यूब पे पढ़ते रहिए, क्लासेस आ रही हैं आपकी। जिन बच्चों ने कहीं अदर ट्यूशन में अदर टीचर्स के पास पढ़ रहे हैं, पढ़ते रहिए, आपको अच्छा पढ़ाया जा रहा होगा। जिस स्टूडेंट ने अभी तक कुछ भी स्टार्ट नहीं किया या फिर वो अभी इफ और बट में मगर अगर के चक्कर में फंसे हुए हैं कि अब पढ़ूंगा, कल पढ़ूंगा, परसों पढ़ूंगा। जनरली होता क्या है, जॉब वालों को तो इस तरीके से, जो जॉब वर्किंग है वो इस तरीके से सुबह दस से लेके छह बजे शाम तक, मतलब नहीं है कि भाई किताब उठा लो, छह बजे हालत इतनी खराब हो जाती है, सोचते हैं थोड़ा रिलैक्स कर लें यार। रिलैक्स करने के बाद थोड़ा फोन के अंदर हम टाइम स्पेंड करते हैं, चल यार मिला है, और उस एक घंटे फोन को चला के दिमाग को इतना थका लेते हैं कि आठ बज जाते हैं। खाना पीना खाने के बाद ऐसा लगता है यार हम पढ़ने की कोशिश भी करते हैं, ये लिखा है लिखा है, वीडियोस भी देख रहे हैं, क्लासेस भी देख रहे हैं, दिमाग के अंदर दिख तो रहा है लेकिन क्या बोल रहा है टीचर समझ ही नहीं आ रहा, दिमाग के अंदर जा ही नहीं रहा। भाई साहब हो क्या रहा है, कितनी भी आप कोशिश कर रहे हो कि नहीं इसे समझने की कोशिश करो, दिमाग नहीं, क्योंकि जॉब के बाद जो है एक स्ट्रेटेजी होना चाहिए आपका। क्या स्ट्रेटेजी होना चाहिए जॉब के बाद? जॉब के बाद मोबाइल फोन को अवॉइड करना, घर पे जाना, प्रॉपर प्लानिंग के साथ खाना खाना, फ्रेश होना और बैठ जाना पढ़ने को। ये प्लानिंग होनी चाहिए। लेकिन हम सोचते हैं कि यार आठ घंटे काम किया, थोड़ा बहुत माइंड माइंड फ्रेश कर लें। माइंड फ्रेश करने के चक्कर में माइंड पूरा का पूरा हमारा बल्क एक तरीके से क्लोज्ड हो जाता है।
सुबह दस बजे का टाइम होता है ऑफिस का, हम जल्दी जल्दी सुबह सात बजे उठते हैं और आठ नौ बज जाते हैं तैयार होते होते, ब्रेकफास्ट करते हुए, और लो भाई भागे ऑफिस के लिए। वो बहुत स्टूडेंट लकी हैं जो कि घर पे बैठ के पढ़ रहे हैं, बहुत लकी हैं। उस स्टूडेंट्स को कहना चाहूँगा एक नंबर मत कटने दो, जान लगा दो आप उसके अंदर। जॉब वालों की तो मजबूरी है, आपकी तो कोई मजबूरी नहीं है। सारे क्वेश्चन कर लो, टेन ईयर कर लो, बुक कर लो, खत्म कर दो, और पेपर के अंदर चैलेंज के साथ विदाउट टेंशन जाओ आप। एक भी क्वेश्चन गलत मत होने दो, एक भी कॉन्सेप्ट, डर नाम का चीज नहीं होना चाहिए। तो फिलहाल मैं financial management का एक बार सिलेबस दिखा देता हूं आपको क्या है। ये हमारा bcom, और ये सिलेबस पता है किसके लिए है सर? ये सेमेस्टर पांच वाला बच्चा हो और चाहे सेमेस्टर तीन वाला बच्चा हो, ये programme as well as honours, और ये भी programme as well as honours के लिए हो। सर यूनिट वाइज चैप्टर को आपका डिवाइड किया गया है। यूनिट वन में दो चैप्टर हैं, ये वाला आपका अप्रॉक्स दस नंबर का आएगा और ये वाला टॉपिक आपका पांच नंबर का आएगा। इस तरीके से पंद्रह का बनेगा। इसका क्वेश्चन आपका फिफ्टीन मार्क्स का आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। इन सभी को कंबाइन करके आपका मान के चलो पंद्रह नंबर का पूछा जाएगा। कई बार एग्जामिनर कहते हैं कि थोड़ा सा ट्रेंड चेंज हो गया तो पंद्रह से लेके ये बीस नंबर तक का हो सकता है, और यहाँ पे थोड़े मार्क्स की कटौती कर दे या कहीं एडजस्टमेंट कर देते हैं। कई बार ये चैप्टर हमारा दस नंबर का और इसको बीस का कर देते हैं, तो मैं अभी एवरेजली पंद्रह का मान के चल रहा हूं। और सर ये पूरी यूनिट हमारी पंद्रह नंबर की है। सर हर एक चैप्टर प्रैक्टिकल के साथ एक थ्योरी होगा, सिर्फ इसके साथ थ्योरी नहीं होगा, बाकी इन सब के साथ थ्योरी मिलेगा। थ्योरी पता है कैसे देंगे वो? जैसे मान लो एक क्वेश्चन नंबर वन दिया आपका, टू दिया, ए पार्ट प्रैक्टिकल और बी पार्ट आपका थ्योरी। यानी आप सोचोगे ना थ्योरी से पास हो जाए तो नहीं हो सकते। आप यकीन करना, बिलीव करना, अगर आप financial management को अच्छे से पढ़ लेते हो, दो घंटे में पूरा पेपर हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट के साथ करके निकल जाओगे। अगर नहीं पढ़ोगे तो पांच घंटे दे दे आपको, आप पेपर को छू तक नहीं सकते। सारे टेक्निकल वर्ड होते हैं, कोई डेबिट क्रेडिट नहीं, ये अकाउंट नहीं है, ये सर दिमाग का खेल है, सारा मैनेजमेंट का काम है इसमें। तो सर सबसे पहले यूनिट नंबर वन थ्योरी। अगर कोई बच्चा अभी पढ़ने को बैठ रहा है तो किस तरीके से उसे प्रैक्टिस करना चाहिए, किस चैप्टर को उसे पहले करना चाहिए, वो चीजें भी मैं लिख देता हूं। सबसे पहले बच्चे को जो करना चाहिए दैट इज लीवरेज। मैं नंबरिंग डाल रहा हूं, आप रजिस्टर पे इसे नोट करिएगा। स्क्रीनशॉट लेने से कुछ नहीं होगा भाई साहब, स्क्रीनशॉट जीवन में बहुत लिए हैं आपने और वो स्क्रीनशॉट ही रह गया है। नंबर वन पे इसको करिए, नंबर टू पे इसको करिए, नंबर थ्री पे इसको करिए, पहले ये वाला यूनिट निपटाइए, और नंबर चार पे इसको करिए, ठीक है। इसके बाद नंबर पांच पे इसको कंप्लीट करिए। सर एक ही चैप्टर है पंद्रह नंबर का, और सर एक ही चैप्टर है।
पाँच पे इसको कर लीजिए, ठीक है। ये सारा आपका हो जाए अच्छे से, फिर उसके बाद नंबर छह पे आपने ये करना है, नंबर सिक्स पे इसको रखना है, नंबर सेवन पे इसको रखना है, इसको इंटरचेंज कर सकते हो पढ़ने के लिए। इन तीनों चैप्टर को फिलहाल छोड़ दीजिए आप, ठीक है ना। सेवन के बाद नंबर एट पे आपको ये उठाना चाहिए। मैं उस सिस्टम से बता रहा हूं जिससे आपको चीजें समझ में आएगी। पहले ही बच्चा कैपिटल बजटिंग उठा लेगा, पागल हो जाओगे भाई साहब, समझ ही नहीं आएगा क्या चल रहा है यार। पहले ही बच्चा डिविडेंड पॉलिसी एक चैप्टर चैप्टर पंद्रह का ये कर लेते हैं। वहां पे जो टर्म्स यूज होंगे के आर, के डी, के पी, ये सब यूज होंगे जो कि यहां आपको पढ़ने को मिलेगा। तो मेरे हिसाब से ना ये वाला चैप्टर ना यूनिट वन होना चाहिए, यहां से अंडरस्टैंडिंग पावर डेवलप होता है और उसके बाद यहाँ के कॉन्सेप्ट हर जगह कहीं ना कहीं यूज हो रहे होते हैं। नंबर आठ के बाद नंबर नौ पे आप करिए रिसीवेबल मैनेजमेंट, नंबर दस पे आप करिए दिस, और नंबर ग्यारह पे आप करिए इसको। नंबर बारह पे बहुत छोटा सा चैप्टर है, इसको लास्ट में कर सकते हैं आप, और थ्योरी को लास्ट में करेंगे क्योंकि थ्योरी का नेचर ही अभी पूरा का पूरा याद भी कर लेते हो तो भूल जाओगे उसको। तो ये सारा प्लान है और एक चैप्टर को करने में कितने दिन लगेंगे ये भी मैं आपके साथ डिस्कस कर लेता हूं। दिन की बात करें तो सर इसको अगर मैं व्हाइट से लिख रहा हूं दिन में, इस वाले को, पहले वाले को, इसको करने में आपको तीन दिन लगेंगे, अच्छे से करने में तीन दिन अच्छे से। सर इसको करने में आपको दो दिन लगेंगे, इसको करने में सर चार दिन लगेंगे, और इसको करने के लिए सर तीन दिन लगेंगे। तो कितने दिन लग गए? चार तीन सात और तीन दस, दस चार और सॉरी चार और तीन सात, दो नौ और तीन बारह दिन। ये यूनिट बारह दिन में खत्म हो जाएंगे। हमारे पास पचास दिन है ना। इसके बाद इसको करोगे, इसको करने में आपको पांच दिन लग जाएंगे। तो बारह और पांच कितने हो गए सर? सत्रह दिन। अभी मैं हर एक क्वेश्चन बिल्कुल रिलैक्स होके सारे क्वेश्चन लिख के करने की बात कर रहा हूं मैं, जिसके अंदर हम कवर कर रहे हैं sir book, that is book है आरपी रस्तोगी एंड प्लस शिवदास का टेन ईयर, प्लस शिवदास का टेन ईयर, पूरा पूरा कवर करना है आपने। इसके बाद हम अगली बात करते हैं पांच के बाद छठे नंबर पे, इसको करने में आपको दो दिन लगेंगे, इसको करने में एक दिन लगेगा। सात के बाद आठवें नंबर पे आ जाते हैं, इसको करने में भाई साहब बीस दिन लगेंगे, पंद्रह से बीस दिन मान के चलो, ठीक है ना। इसको करने में बड़ा चैप्टर है इसलिए मैं आठवें नंबर पे रख रहा हूं।
सर इसके बाद नौवें नंबर पे इसको करने में आपको तीन दिन लग जाएंगे और सर इसको करने में आपको चार दिन लग सकते हैं, थोड़ा टिपिकल है। और इसको करने में सर दो दिन लगेंगे। तो यहां इस यूनिट की बात करें तो दो तीन चार सात तीन दस दो बारह, ये कितने दिन हो गए? बारह दिन। बारह पांच सत्रह, बारह बारह चौबीस और पांच उनतीस तीस दिन, और यहाँ बीस दिन हो गए हमारे, पचास दिन हो गए। और इस चैप्टर को करने में आप दो दिन मान लग सकते हो, बावन और थ्योरी। तो आप देखोगे मैंने कोई ऐसा प्री प्लान नहीं किया था, जितने टाइम लगते हैं उसी टाइम के हिसाब से मैंने सारा करा। तो पचास से पचपन दिन में ये ओवरऑल हो रहा है। और सर किस तरीके से प्रैक्टिस करना चाहिए, क्या-क्या फॉलो करना चाहिए, उस पर भी चर्चा कर लेते हैं। आप सबसे पहले बुक करेंगे, बुक, ठीक है। बुक का मान लेते हैं हमने पहला चैप्टर उठाया लीवरेज, जैसे मैंने बोला अपने प्लान के हिसाब से आप सारी चीजों को लिखिएगा। इसके बाद आप शिवदास का, शिवदास का टेन ईयर, ठीक है, इसके बाद शिवदास का टेन ईयर जो मार्केट में आ चुका है और पर्सनली मैंने उसको इस हिसाब से डिजाइन किया हुआ, आपके नियर बाय शॉप से मिल जाएगा, नहीं तो मैं कॉन्टैक्ट नंबर भी दे दूंगा। इस हिसाब से डिजाइन किया गया है कि नाउ आप जब उसमें से पढ़ोगे तो चैप्टर वाइज क्वेश्चन डालें, चैप्टर वाइज, तो कि आपको फील नहीं होगा। और शिवदास में सारे प्रीवियस बोलते हैं ना टेन ईयर, वो टेन ईयर नहीं सर, पंद्रह से बीस साल के क्वेश्चन डाल दिए हैं उसके अंदर हमने। तो वो सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे, ये करोगे, आप एग्जाम के अंदर ना ऐसा लगे यार ये वाला तो क्वेश्चन किया हुआ है, आंसर तक याद होंगे अगर आपने अच्छे से प्रैक्टिस किया है। टेन ईयर तो लीवरेज और शिवदास टेन ईयर से ये जिन बच्चे के पास जैसे आउट ऑफ दिल्ली रहते हैं, मैं उनको कॉन्टैक्ट नंबर दे देता हूँ। सर कॉन्टैक्ट नंबर शिवदास का, शिव शिवदास मिस्टर गिरीश है, इनसे बोलेंगे अगर जो कुरियर मंगवाएंगे तो जल्दी आ जाएगा। जो यहाँ का मेन हेड है sales person, zero one four seven six three zero ये नंबर है, ठीक है, मिस्टर गिरीश। आप टेन ईयर मंगा लीजिए, जितने आप दो से तीन दिन ये लगाएंगे, दो से तीन दिन टेन ईयर आ जाएगा, फिर प्रैक्टिस करिएगा, एक चैप्टर डन। फिर इसी तरीके से दूसरा आपने मान लेते हैं ईबीआईटी उठाया, ईबीआईटी किया, उसके बाद प्रैक्टिस करना है, ठीक है ना। तो इस हिसाब से आपको पूरा का पूरा प्रैक्टिस करना है। अब बात करते हैं सर यूट्यूब पे जो बच्चे हमसे पढ़ रहे हैं, तो यूट्यूब पे कुछ चैप्टर्स हमारे हो चुके हैं और कुछ चैप्टर ऑनगोइंग है। जैसे लीवरेज तो हो चुका है, ठीक है ना, कॉस्ट ऑफ कैपिटल भी हो चुका है। कुछ बच्चे कहते हैं सर पुरानी वाली वीडियो क्या हम देख लें? देखिए मैं हर साल न्यू वीडियो बनाता हूं, और हर साल मैं न्यू अमेंडमेंट के कुछ भी चीजें चेंजेस होती है या कुछ फॉर्मेट में बदलाव हुआ या ईजीएस्ट वे में करना चाहता हूँ। आप पिछली वाली वीडियो देखेंगे और ये वाली वीडियो देखेंगे तो कई बार बच्चा कंफ्यूज हो जाता है, सर आपने उस वहां पे दूसरे तरीके से करा इस बार, क्योंकि जितनी बार भी मैं काम को करूंगा, आप सिंपल सा समझिएगा, जितनी बार आप एक काम को करोगे तो नेक्स्ट टाइम जब भी उस काम को करोगे तो वो हमेशा ईजी होगा और ज्यादा सुपीरियर होगा वो वर्क। आप अपने लिए कर लीजिए, अपने हिसाब से सोच लीजिए। सेम मैं हर साल पढ़ाता हूं, शायद पिछले साल से अगर मैं इस साल पढ़ा रहा हूं तो ज्यादा सुपीरियर पढ़ा रहा हूं, क्योंकि पिछले साल जो मुझे कमी महसूस हुई है उस कमी को मैंने खत्म कर दिया। तो बस ये फर्क रहता है इसके अंदर। तो यूट्यूब पे वीडियो डल रही है, साथ के साथ बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सर आप ऐसा करिए कि हम जैसे अभी पढ़ना चाहें तो कैसे पढ़ें। उन बच्चों के लिए हम लेके आए हैं fast track batch, fast track batch. अब सर यहां पे बच्चों से मैं पूछता हूं कि भाई तूने पहले क्यों नहीं पढ़ा? सर वो पता नहीं चला, आपका बैच कब आया ये नहीं पता चला था, या सर उस टाइम पे फाइनेंस की दिक्कत थी, या सर सोच रहे थे कुछ एक्स्ट्रा एक्टिविटी में। हाँ भाई हम आपकी सारी बातें मान जाते हैं, सबको दरकिनार करिए, 55 दिन इस्तेमाल करना है बस। हमारे साथ क्या मजबूरियां थी, क्या परेशानी थी, बीमार पड़ गया था, कुछ ऐ-, ऐसा हैपनिंग हो गया था, गांव चले गया था, लड़ाई हो गया, झगड़ा हो गया, एक्सीडेंट हो गया, बहुत कुछ हुआ मेरे जीवन के अंदर। सब बातों को छोड़िए, अब आगे तो पढ़ लें भाई, है ना, अब तो आगे पढ़ें। क्या उन चीजों को सोच के अब बर्बाद तो नहीं किया जा सकता? तो फास्ट ट्रैक बैच हम लेके आए हैं, जिसके अंदर क्या होगा सर, जिसके अंदर आपके कुछ लाइव क्लास बड़े-बड़े चैप्टर्स के प्लस सारे रिकॉर्डेड क्लास। और अब हमने बहुत अच्छे से डिजाइन किया है कि अब आपको जिस क्वेश्चन में बुक के क्वेश्चन करोगे तो मान लेते क्वेश्चन नंबर 5 में डाउट है तो पूरी वीडियो 1 घंटे की नहीं देखने, सिर्फ क्वेश्चन नंबर 5 ही देखोगे। हर क्वेश्चन को कट कट करवा के और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसके ऊपर स्टार भी मार्क करवाते जा रहे हैं financial management में, ठीक है ना। और सारे सब्जेक्ट के साथ ऐसा ही हो रहा है। और उसके पीडीएफ क्लास नोट्स के अंदर हम कोशिश करते हैं सभी का पीडीएफ होता है, सभी का पीडीएफ, ताकि आप बस फोकस करो, सुन लिया और उसको फिर नोटिंग करो, बस। ऐसा नहीं कि वीडियो देखा पॉज किया, और साथ के साथ नोट करें ना तो ज्यादा बेहतर है, ठीक है। बुक साथ के साथ लेके चले रिकॉर्डेड। प्लस डाउट के लिए अभी बहुत सारे स्टूडेंट थे तो डाउट के लिए हम कुछ न्यू सिस्टम कर रहे हैं और ताकि आपके डाउट बहुत जल्दी सॉल्व हो जाए, तो डाउट भी आपके यहाँ पे हो जाते हैं सर, ठीक है। इसके बाद कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं सर इसके अंदर मैं बता देता हूं। अभी जो चल रहा है लाइव में financial management number 2, sir management account recording है। मैं किसी चीज को ऐसा नहीं बोलना चाहता बढ़ा चढ़ा के झूठ बोल दूं और फिर आप लोग फिर सर ने गलत बोला।
नहीं, मैनेजमेंट अकाउंट रिकॉर्डिंग है, इसमें दो चैप्टर मुझे करवाना है, डिसीजन मेकिंग और आपका एक स्टैंडर्ड कॉस्टिंग, जो कि लाइव में मैं करा दूंगा, बाकी रिकॉर्डिंग भी मिलेगा, बाकी टेन ईयर भी इसमें रिकॉर्ड करे हुए हैं, ठीक है ना। नंबर तीसरा बिजनेस मैथ्स बीएम, जिस बच्चे के पास होगा समझ जाएंगे वो। नंबर फोर बिजनेस मैथ के बाद आपका स्टैट्स। नंबर पांच इकोनॉमिक्स, कोई सा भी हो सारा इकोनॉमिक्स। नंबर छह इकोनॉमिक्स के बाद दूसरे सब्जेक्ट की अगर मैं बात करूं तो अब बच जाता है हमारा एक थ्योरी का principle of marketing. Principle of marketing sir, principle of marketing में मैं फ्रैंकली बोलूं ना, अभी एक चैप्टर मैंने कंप्लीट करा दिया, अब मैं रेगुलर बेसिस पे उस पर करवाऊंगा। इसमें लाइव सेशन का टाइम नहीं है, मैं रिकॉर्डेड डालूंगा क्योंकि इसमें लाइव जाके कुछ डाउट ही नहीं आएंगे, आप बोर हो जाओगे अननेसेसरी के। तो मैं रिकॉर्डिंग सारी चीजें करके डालता हूं, अब डलने चालू तो जो बच्चे ज्वाइन नहीं कर पाए थे वो कर सकते हैं। ये छह सब्जेक्ट ऑन गोइंग हमारे पास चल रहे हैं। कुछ बच्चे ईआर वाले हो सकते हैं, ईआर वाले के अंदर हमारा income tax sir, income tax और ईआर वाले के अंदर तीन के अंदर, क्योंकि तीन हमारा तीन और पांच है तो ईआर कौन सा एक और तीन का चल रहा होगा, तो मेजरली इनकम टैक्स के अंदर था। और जो बच्चे इंप्रूवमेंट भरना चाहते हैं वो अभी से कोर्स लेके पढ़ सकते हैं धीरे धीरे। ये सारे सब्जेक्ट हैं सर। इनकम टैक्स में लास्ट ईयर की रिकॉर्डिंग थी, कोई अमेंडमेंट में इतना चेंजेस नहीं है, थोड़े बहुत चेंजेस है, तो लास्ट ईयर की रिकॉर्डिंग दे रहा हूं, कोई लाइव क्लासेस नहीं है। हाँ, डाउट के लिए मैं अवेलेबल हूं उसके लिए। और साथ के साथ हम बात करें किसकी सर, हम बात करते हैं इसके अंदर जो पेपर लास्ट ईयर के होते हैं डेफिनेटली वो मैं सॉल्व कराऊंगा, और जो अमेंडमेंट का सेक्शन है वो मैं करवा दूंगा लाइव सेशन के अंदर, ठीक है। तो इन सभी के हमने क्या करे हैं, बैचेस लॉन्च कर दिए हैं। इस सभी के बैचेस हम लेके आ रहे हैं आपके लिए, आपके डिमांड के ऊपर। और जो प्राइस रहने वाला है सर, प्राइस क्योंकि हर बच्चे के पास दो से तीन सब्जेक्ट है, तो हम कॉम्बो के अंदर जैसे जो बच्चा एक सब्जेक्ट से ज्यादा लेगा तो बहुत हैवीली डिस्काउंट पे आपको मिल सकता है। यानी एक सब्जेक्ट का कोर्स का प्राइस सपोज करो, मेरा एक सब्जेक्ट का प्राइस है सिक्स हंड्रेड रुपीज, ठीक है। सपोज करो आपको सिक्स हंड्रेड में एक सब्जेक्ट के प्राइस में दो सब्जेक्ट मिल सकते हैं इस टाइम पे। नॉर्मली अभी जो भी प्राइस से रिलेटेड है, क्योंकि जब मैं प्राइस कोट कर देता हूं तो बच्चों को फिर दिक्कत होती है, सर आपने बोला ये नहीं बोला, फिर टीम में भी कई बार बोलते हैं सर आपने ये बताया था इसमें कैसे लगेगा, टैक्स लगेगा। तो हैवीली डिस्काउंट मैं बोल रहा हूं सर, छह सौ का तो कोई कोर्स नहीं है सर, पांच सौ का भी कोई कोर्स नहीं है, पांच सौ से भी बिलो आपको कोर्स मिल जाएगा, आप अभी इजीली पढ़ सकते हैं। आपको प्रॉपर फोल्डर सारी चीजें। यहाँ पे बस एक फायदा है, जो बच्चे यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं ना, मैं किसी बच्चे को ये नहीं कहूंगा कि भैया आप यूट्यूब पे पढ़ रहे थे अब आप आइए मेरा कोर्स ज्वाइन कर लीजिए, आप आइए। जो बच्चे स्टार्टिंग से यूट्यूब में पढ़ रहे हैं, स्टार्टिंग से no need to spend any single rupees, आप यूट्यूब पे पढ़िए, सारी चीजें हो रही है। लेकिन कोई बच्चा अगर उसमें कंसंट्रेट नहीं कर सकता तो गो विद दिस।
और जिन बच्चों ने अभी तक यूट्यूब पे भी स्टार्ट नहीं किया, बच्चे वो वीडियो ढूंढ के या इधर जाके उधर जाके प्लेलिस्ट में जाके इधर जाके कभी इस टीचर का कभी इस टीचर का ऐसे करके परेशान होके और पचपन दिन बर्बाद कर लेंगे। भाई चार पांच सौ रुपए जो भी लग रहे हैं इसको देके एक सिस्टमेटिक पढ़ने लग जाइए। पीडीएफ किसी बुक की नहीं है, ना ही किसी का आपका बुक का, या कह लो आप एक क्या होता है हमारा टेन ईयर की कोई पीडीएफ नहीं है। क्वेश्चन जो कराएंगे वो सामने डिस्प्लेड रहेगा। आपको ये चीजें हार्ड में स्टडी मटेरियल खरीदना पड़ेगा। और मैं इसलिए पीडीएफ के फेवर में नहीं हूं। पहला कॉपीराइट का इशू, दूसरा हार्ड कॉपी होगा तो आप अच्छे से पढ़ोगे बुक के अंदर, बुक के अंदर पढ़ के अच्छे से लिख के। तो आज ही न्यू रजिस्टर लीजिए, न्यू पेन लीजिए, शुरुआत करिए और अच्छे से दिन का इस्तेमाल करिए। तो ये था मेरा कुछ बोलने का। वीडियो काफी लंबी हो गई है, इन शॉर्ट में कर सकता था इस वीडियो को, लेकिन मेरा ना कई बार ऐसा होता है शॉर्ट्स में बताने का मुझे मुझे फील नहीं आता कि भाई बच्चों को सारी चीजें डिटेल में दिया नहीं तो फायदा क्या है। दो मिनट एक मिनट से क्या जाता है, ठीक है ना। वैसे ट्रेंडिंग तो वही है कि भाई छोटी वीडियो छोटी वीडियो, हर कोई कहता है सर को छोटे में करा दो, आधे घंटे में करा दो सर, एक घंटे में करा दो, पांच मिनट में। तो भाई ऐसी चीजें नहीं हो सकती लाइफ के अंदर। आपको अगर बचपन से बड़ा होना है ना, और पांच साल अगर आप पांच साल के दिखना चाहता है कोई बच्चा तो उसको पूरे पांच साल लगाने पड़ेंगे। ऐसा नहीं है कि दो साल में कोई बच्चा पांच साल का हो जाएगा, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो आप ध्यान रखिएगा, अगर आपको क्वालिटी चाहिए तो टाइम देना पड़ेगा। फर्स्ट टाइम पे वीडियो आप पूरी देख के आराम से कर सकते हैं, वन पॉइंट टू एक्स पे देख सकते हैं अगर आपको स्लो लगे, टू एक्स पे बिल्कुल भी मत जाइएगा। फिर क्या होगा, बस वीडियो चल रही है, आंखें दिखती रहेगी लेकिन दिमाग बंद रहेगा। तो होपफुली थोड़ी लंबी वीडियो हो गई है, तो थैंक यू सो मच। मिलते हैं हम नेक्स्ट, सारे सब्जेक्ट के समरी बना के हम लेके आएंगे आपके लिए, जिसमें कैसे पढ़ना है नहीं पढ़ना उन चीजों पर डिस्कस करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। चैनल आपने लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब तो कर ही लिया होगा होपफुली। तो अगर आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो नोटिफिकेशन बेल भी दबा दें, आपको टाइम टू टाइम पे नोटिफिकेशन इस चैनल पे सिर्फ और सिर्फ bcom से रिलेटेड वीडियो को दिया जाता है। Thank you so much.